पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी अस्पताल में हैं। उनका कहना है साजिश रची गई, उनके ऊपर हमला किया गया। हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और पश्चिम बंगाल में बीजेपी के स्टार प्रचारक शाहनवाज हुसैन साहब। सर, ममता दीदी तो कह रही हैं कि एक साजिश रच के उनके ऊपर इस तरीके से हमला किया गया है।
देखिए, कोई साजिश नहीं है, कोई हमला नहीं है। वो बंगाल की मुख्यमंत्री हैं और कानून व्यवस्था पूरी तरह बंगाल में चरमराई है, वहाँ पर कोई ऐसी कोई बात नहीं थी। अब कोई नाटक करने से, ड्रामा करने से वोट नहीं मिलने वाला है। ये पब्लिक है, ये सब जानती है। दीदी की सत्ता जाने वाली है और बीजेपी आने वाली है। वो ये सब करके कोई भी सहानुभूति नहीं ले सकती। ये झूठा इल्ज़ाम लगा के उनकी पुलिस साथ में थी, सुरक्षा वाले साथ में थे, फिर ये सब कहना कहीं से सही नहीं है। चुनाव लड़िए, ड्रामा मत कीजिए।
तो आपको क्यों लग रहा है ये ड्रामा है? क्योंकि वो खुद मुख्यमंत्री हैं, सीधे तौर पर जो है ठीक है चुनाव में जा रही हैं, लेकिन ये ड्रामा करने की उनको क्यों जरूरत पड़ेगी?
अब तो साफी वीडियो में दिख रहा है कि कोई ऐसा हमला नहीं है, कोई उन पर कोई अटैक नहीं है, इतने सारे पुलिस वाले उनके साथ हैं। वो खुद से अगर गाड़ी पे खड़ी हो जाए और पैर मुड़ जाए तो उसका इल्ज़ाम भारतीय जनता पार्टी पे। जो काम आपने खुद किया है उसका इल्ज़ाम तराशी मत कीजिए, चुनाव आराम से लड़िए, लेकिन सरकार बीजेपी की ही बनेगी।
लेकिन ऐसे में सवाल ये उठता है, फिर क्या आप ये मानते हैं कि अब ये क्योंकि चुनाव प्रचार जोर शोर पर है, खुद आप भी जो है पश्चिम बंगाल में प्रचार करने जा रहे हैं स्टार प्रचारक के तौर पर, तो ये एक बड़ा मुद्दा भी बनेगा और इससे आपने भी खुद कहा कि सिंपैथी, तो क्या सिंपैथी ममता जी के साथ जा सकती है?
किस बात की सिंपैथी होगी? कोई उन पे ना हमला हुआ ना कोई बात हुई है। बिना बात के इस तरह चुनाव कहीं लड़ा जाता है? वो मुख्यमंत्री हैं, उनके साथ इतनी सुरक्षा है और मीडिया की वहाँ मौजूदगी है, कौन सा हमला हो गया उन पर? इस तरह का झूठा प्रचार सही नहीं है।
इस तरह का झूठा प्रचार सही नहीं है। चुनाव लड़ना है, अच्छे तरीके से चुनाव लड़ा जाए, लेकिन लोगों की सिंपैथी पाने के लिए इस तरीके से झूठ नहीं बोलना चाहिए। ये कहना है बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और पश्चिम बंगाल में बीजेपी के स्टार प्रचारक shahnawaz hussain का। कैमरा पर्सन अजय तिवारी के साथ अंकित गुप्ता, एबीपी न्यूज़, दिल्ली।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।